अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम देखेंगे अपना एग्जाम्पल टू देखेंगे। तो बेसिकली एक फन प्रॉब्लम है हमारे पास, इनफाइनाइट प्रोग्राम लिखना है to print numbers only. Infinite क्या होता है? इन्फिनिटी तक। तो बेसिकली हमारे पास इन्फिनिटी तक नंबर्स चलते जाने चाहिए और वो प्रिंट होते जाएं, और हमने Do-While loop के थ्रू काम करना है। सिंपली है, कोई मुश्किल नहीं है। मैंने एक नंबर लिया और मैं उसको Do-While loop के अंदर नम प्लस प्लस कर देता हूँ और मैं कहता हूँ कि वाइल नम वाइल ट्रू। अब मैं ये कंडीशन में अगर लिख दूं तो लूप ट्रू ही रहेगी हमेशा और कुछ भी नहीं होगा इसको, ठीक है। तो मतलब मेरे पास आ, कहने का मकसद ये है कि अगर मैं कंडीशन के अंदर ट्रू लिख दूं तो वो उसका मतलब होता है कि कंडीशन हमेशा ट्रू है, तो वो लूप की बॉडी के अंदर ही चलता रहेगा, ठीक है। और मैं यहाँ नम प्रिंट करा देता हूँ, तो लेट्स सी हमारे पास आउटपुट क्या आता है कि यहाँ पे देखिए वो इनफाइनाइट मेरे पास चलता जा रहा है, प्रोग्राम ही चलता जा रहा है। एक टाइम आएगा कि मेरे पास इन्फिनिटी तक अचीवेबल हो सकता है कि हो जाए, लेकिन अब पता नहीं है कि इन्फिनिटी कहाँ आती है हमारे पास। तो बेसिकली अब आपके सामने एक प्रोग्राम रन करी जा रहा है, करी जा रहा है, क्योंकि मैंने उसके अंदर कंडीशन लिखी थी ट्रू। सो ये थोड़ा सा एक फन टाइप सा प्रोग्राम था ताकि आप लोगों को लर्निंग के साथ थोड़ा सा आ, मज़ा भी आए कि programming is kind of fun. So अगर आप इसको फन वे में करेंगे तो it's it will be quite easy for you. So I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इनकेस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी आपको पता चला होगा कि आज हमारे पास कि अगर हम एक लूप की कंडीशन के अंदर ट्रू लिखते हैं तो वो एक इनफाइनाइट लूप बन जाती है जिसकी बॉडी हमेशा बॉडी में जो भी चीज़ लिखी होती है वो चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है। मुझे इसको ब्रेक करने के लिए आ, एंड करना पड़ेगा, प्रोग्राम को ख़त्म करना पड़ेगा। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इनकेस अगर कोई चीज़ समझ नहीं आती है आपको तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so.